Hello everyone, I welcome to all Explainit. Okay, आज हम डिस्कस करेंगे neweducationpolicy2020 के बारे में। But before we begin, make sure to subscribe my channel and press the bell icon. Okay, तो हम बात करते हैं आज neweducationpolicy जो अडॉप्ट की गई है आफ्टर 34 ईयर, ठीक है, मतलब 34 साल बाद जो इंडिया की एजुकेशन पॉलिसी उसमें चेंजेस किए गए। लास्ट टाइम जो एजुकेशन पॉलिसी में चेंजेस किए गए थे वो 1992 में किए गए थे, जो कि मेजर चेंजेस नहीं थे, ठीक है। जो मेनली 1986 में पॉलिसी अडॉप्ट की गई थी उसी में थोड़ा बहुत चेंजेस करके 1992 में एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई थी। जो फर्स्ट इंडिया की एजुकेशन पॉलिसी थी वो कोठारी कमीशन के अंतर्गत बनाई गई थी 1968 में, जिसमें बहुत सी रिकमेंडेशन को माना गया, पर एक जो इम्पोर्टेंट रिकमेंडेशन थी जिसको मिस कर दिया गया था वो थी कि इंडिया की जीडीपी का 6% हमें एजुकेशन सेक्टर पर इन्वेस्ट करना चाहिए। पर कोठारी कमीशन के अंतर्गत दी गई इस रिकमेंडेशन को ना तो 1968 में माना गया, ना ही 1986 में माना गया। अभी लेटेस्ट जो 2020 की एजुकेशन पॉलिसी आई है उसमें इस बात को मेंशन किया गया है कि एजुकेशन पॉलिसी में इंडिया को 6% अपनी जीडीपी, जीडीपी का व्यय करना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे कुछ ग्राफ देख लेते हैं, जैसे कि country, country wise Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका, ठीक है। ये थोड़ा ओल्ड स्टैटिक्स हैं, ठीक है, पुराने डाटा हैं जो कि शो कर रहे हैं कि इंडिया कितना इन्वेस्ट करता है कंट्री पे, एजुकेशन सेक्टर पे, ठीक है, कितने परसेंट जीडीपी का एजुकेशन सेक्टर पर इन्वेस्ट करता है, ठीक है। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं 2005 टू 2013 कितने ज़्यादा चेंजेस हुए हैं, ठीक है। अब लेटेस्ट यदि बात करें तो इंडिया लगभग 4 टू 5% इंडिया की जीडीपी का इन्वेस्ट करता है। यहाँ पे कुछ चार्ट दिए गए हैं, इसको आप पॉज करके देख सकते हैं, ठीक है। आगे यदि हम बात करें कि neweducationpolicy2020 है क्या, यदि हम इसकी बात करें, the national education policy was framed in 1986 and modified in 1992। इसका मतलब ये है कि इंडिया की जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है वो मेनली किस पर बेस्ड थी, 1986 की पॉलिसी पे, ठीक है। पर उसमें 1992 में जो पॉलिसी आई थी उसमें थोड़े बहुत चेंजेस किए गए थे, लगभग मोर देन 2 डिकेड्स, मतलब लगभग 34 साल हो चुके हैं जो लास्ट टाइम हमने पॉलिसी पर चेंजेस किए थे, मतलब एजुकेशन पॉलिसी पर जो चेंजेस किए थे उसमें लगभग 34 ईयर हो चुके हैं। यदि हम एक्सपेंडिचर की बात करें तो इंडिया जो है सिक्सटी सेकेंड पोजीशन पे है public and expenditure on education, ठीक है। मतलब यदि हम कंट्रीज़ बाई रैंक करें तो इंडिया की रैंक जो है 62 है एक्सपेंडिचर ऑन एजुकेशन के बेस पर, ठीक है। और लगभग 18-19 की यदि हम बात करें तो इंडिया ने लगभग 5.6 लाख करोड़ एजुकेशन सेक्टर पे एक्सपेंड किया था, ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से। एमएचआरडी, ठीक है, जो ministry of human resource development है, इसका भी सडनली नाम चेंज कर दिया गया है, ठीक है, जो कि इसका नाम आप एजुकेशन सेक्टर के बेस पर रखा गया है, मतलब एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए।
जो कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं नेशनल पॉलिसी 2020 के लिए, इसको देख लेते हैं, ठीक है। अभी जैसा था कि fix to six to fourteen year तक एजुकेशन जो था वो मैंडेटरी था, पर अब थ्री टू एटीन ईयर कर दिया गया है, ठीक है। और वन टू थ्री क्लासेस में और नर्सरी क्लासेस में कोई भी एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं कराए जाएँगे, ठीक। आगे देखते हैं। और मेनली इस बात पे फोकस किया गया है कि जो छोटे बच्चे हैं, छोटे स्टूडेंट्स हैं, वो उनके लिए मदर टंग सुटेबल हो, ठीक है। नेशनल education policy के अंतर्गत मदर टंग को ज़्यादा प्रायोरिटी दी गई है। उसके अलावा फॉरेन लैंग्वेज भी इसमें इंट्रोड्यूस की गई है, पर अभी सडनली चाइनीज़ लैंग्वेज को जो है मैड्रिड और चाइनीज़ लैंग्वेज जो है उसको आउट कर दिया गया है, बाहर कर दिया गया है इससे। और जैसे कि अभी था कि आफ्टर टेंथ, ठीक है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट थे, जैसे साइंस, मैथ्स या कॉमर्स किसी भी फील्ड के थे, वो कुछ पार्टिकुलर सब्जेक्ट को ही चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैथ का कोई स्टूडेंट केवल मैथ्स और केमिस्ट्री और फिजिक्स को ही चूज़ करता था, पर अब उसके पास ऑप्शन है वो आर्ट की कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और जिस सब्जेक्ट में भी उनका इंटरेस्ट है, स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट है, वो सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हैं। और स्टूडेंट के पास अभी टेन डेज़ मतलब एनुअल एक साल में लगभग दस दिन वो विदाउट बैग स्कूल में जा सकते हैं, ठीक है। मतलब ये permission new education policy twenty twenty के अंतर्गत स्टूडेंट को प्रोवाइड कराई गई है। Thank you for watching my channel and make sure to again press the bell icon. Thank you.